हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको बताऊंगा halwai style भंडारे वाली aloo ki sabzi कैसे बनाई जाती है। ये सब्जी खाने में टेस्टी होती होती है, बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसान होती है। इसको आप सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 मिनट में घर पे बना सकते हैं। और इसके साथ में हम बनाएंगे ऐसी फूली फूली गर्मा गर्म पूरियाँ। तो दोनों ही रेसिपी आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप इनको घर पर बना सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले आलू बॉयल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने छः सौ ग्राम आलू लिए हैं, जिनको मैंने पहले अच्छी तरह से धो लिया है। इसके बाद आपने इनको प्रेशर कुकर में डाल देना है और कुकर में डालने के बाद आप इसमें ना एक बॉल भर के पानी का डाल दीजिए। पानी इतना डालना है आपने कि आलू जो है आधे पानी में यहाँ पे डूब जाएं। इसके साथ में आप थोड़ा सा इसमें नमक ऐड कर दीजिए और इसके बाद आपने ना कुकर को ऊपर से कवर कर देना है। गैस की फ्लेम आपने ना हाई करनी है जब तक बिसल ना आए। जैसे एक बिसल आ जाएगी इसके बाद आपने गैस की फ्लेम मीडियम कर देनी है। मीडियम फ्लेम में 10 मिनट तक आलूओं को आपने उबलने देना है। तब तक और तैयारी कर लेते हैं। तीन यहाँ पे मैंने टमाटर लिए हैं, चार हरी मिर्च ली है। टमाटरों को आप बारीक काट लीजिए, मिर्ची को वन बाई टू कर लेना है आपने यहाँ पे। थोड़े से खड़े मसाले, दो छोटी इलायची, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग और एक बड़ी इलायची, दो तेजपत्ता लेने हैं। एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, एक छोटा चम्मच साबुत धनिया लेना है। धनिया को आपने कूट लेना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ मैंने कढ़ाई ली है, एक से डेढ़ बड़ा चम्मच उसमें ऑयल ऐड करेंगे। जैसे ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाए इसके बाद आपने इसमें खड़े मसाले और साबुत धनिया, साबुत जीरा ऐड कर देना है। मसालों को हल्का सा ना चटकने दीजिए ताकि इनका जो फ्लेवर है वो एक्टिवेट हो जाए। जैसे मसालों का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा इसके बाद आपने एक छोटा चम्मच इसमें बारीक कटा हुआ अदरक ऐड करना है और गैस की फ्लेम आपने मीडियम रखनी है। मीडियम फ्लेम में अदरक को अच्छी तरह से यहाँ पे पका लीजिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा अदरक से। और इसके साथ में आपने इसमें हरी मिर्च भी ऐड कर देनी है। साथ में आप इसमें बारीक कटे हुए टमाटर भी ऐड कर दीजिए और टमाटरों को आपने मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। इसके बाद आपने ना गैस की फ्लेम पहले हाई करनी है ताकि टमाटर जल्दी से गर्म हो जाए। और जब आप टमाटर डालेंगे एक छोटा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। नमक से टमाटर बहुत ही जल्दी गल जाते हैं और अच्छी तरह से पक भी जाते हैं। अब देखिए टमाटर अच्छी तरह से गर्म हो चुके हैं। इसके बाद आप गैस की फ्लेम मीडियम कर दीजिए। चार से पाँच मिनट तक टमाटरों को अच्छी तरह से पकने दीजिए। तब तक पूरी का डो लगा लेते हैं। यहाँ पे मैंने आधा किलो आटा लिया है। सबसे पहले आपने आटे में ना नमक ऐड करना है, तो आधा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। थोड़ी सी आपने इसमें चीनी ऐड करनी है। चीनी क्यों डालते हैं? पूरियों के ऊपर एक अच्छा कलर आता है। थोड़ी सी आप इसमें अजवाइन डाल दीजिए, डाइजेशन के लिए बहुत ही बेहतरीन होती है, तो थोड़ी सी अजवाइन आपने जरूर डालनी है इसमें। सारे ingredients को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। अब पूरियों को खस्ता करने के लिए हम क्या डालते हैं, सूजी ऐड करते हैं। दो बड़े चम्मच मैंने सूजी ली है और सूजी को आपने ना गर्म पानी में भिगो के रखना है दो मिनट तक। इससे क्या होगा, सूजी ना सॉफ्ट हो जाएगी और जब आप डो में इसको मिक्स करेंगे तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगी। तो देखिए सूजी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुकी है। इसके बाद आपने सूजी को भी आटे में ऐड कर देना है। अगर आप सूजी डायरेक्ट डालेंगे फिर आपको डो को ना रेस्ट देने की ज़रूरत पड़ती है, नहीं तो सूजी के ना छोटे छोटे दाने दिखते हैं आटे में। तो इसके बाद आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। तो एक कप देखिए भर के मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है। तो जब भी आप पूरी का डो लगाते हैं थोड़ा सा टाइट डो लगाना है, ज़्यादा सॉफ्ट डो लगाना है, क्योंकि डो जो है जब हम इसको रेस्ट देते हैं तो ये बाद में सॉफ्ट हो जाता है। तो ये देखिए आटे को आपने अच्छी तरह से कम से कम तीन से चार मिनट तक गूंद भी लेना है और इस तरह से डो लगा के तैयार कर लीजिए। हल्का सा ऊपर आपने ऑयल लगाना है और डो को आपने ना रेस्ट देना है। कम से कम बीस मिनट का रेस्ट दीजिए। बीस मिनट के बाद आप इसकी पूरियाँ बना सकते हैं। ऊपर से कवर कर देते हैं।
और ये देखिए पाँच मिनट के बाद देख सकते हैं हमारे जो टमाटर यहाँ पे अच्छी तरह से गल चुके हैं, अच्छे से पक चुके हैं। तो टमाटरों को आपने इस सब्जी बनाने के लिए ना अच्छी तरह से पकाना है, तभी सब्जी में एक अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आपके टमाटर यहाँ पे कच्चे रह गए तो आपकी सब्जी जो है टेस्टी नहीं बनेगी। तो देखिए टमाटरों को अच्छी तरह से पका लिया है। मसाले ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर दीजिए, एक चम्मच आपने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है, तीखी वाली लाल मिर्च का यूज़ नहीं किया यहाँ पे मैंने। एक चम्मच आप इसमें धनिया पाउडर ऐड कीजिए, आधा चम्मच आपने इसमें जीरा पाउडर ऐड करना है, कच्चा जीरा पाउडर का मैंने यहाँ पे यूज़ किया है। थोड़ी सी kasoori methi ऐड कीजिए और इसके साथ में थोड़ा सा आपने इसमें ना garam masala powder ऐड करना है। वैसे तो हमने थोड़े से खड़े मसाले भी ऐड किए हैं, उनसे भी अच्छा फ्लेवर आएगा, और थोड़ा सा garam masala powder डालेंगे तो और अच्छा टेस्ट आएगा सब्जी में। मसालों को अच्छी तरह से आप टमाटरों के साथ पका लीजिए। तब तक पकाना है जब तक मसाला आपका बिल्कुल दानेदार ना हो जाए और ऑयल छोड़ना शुरू ना कर दे। तो देखिए मसाले अच्छी तरह से पक चुके हैं। अब जितनी देर में आपका ये सारा काम होगा उतनी देर में आपके आलू भी बॉयल हो जाएंगे। ये देखिए आलू यहाँ पे बॉयल हो चुके हैं। प्रेशर कुकर का ढक्कन खोलते हैं, देख सकते हैं आलू ना ऊपर से थोड़े से फट भी चुके हैं। तो जो हम सब्जी बनाते हैं आलू की, इस सब्जी के लिए आपके जो आलू हैं अच्छी तरह से बॉयल होने चाहिए, कच्चे नहीं रखने आलू आपने। ये देखिए अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो आलूओं को कुकर से निकाल लेते हैं। आप चाहें कुकर का पानी गिरा दीजिए, आलूओं को थोड़ा ठंडा भी कर सकते हैं यहाँ पे। तो ये देखिए जैसे आलू थोड़े से ठंडे हो जाएंगे, इसके बाद अपने आलूओं का जो छिलका है उसको उतार देना है। थोड़े से गर्म गर्म आलू रहते हैं, छिलका बहुत ही जल्दी इनका निकल जाता है। तो इसके बाद आपने आलूओं को मैश करना है। ये देखिए हल्के से आलू गर्म है तो यहाँ पे मैं गिलास से इनको मैश कर रहा हूँ, आप मैशर से मैश कर सकते हैं। और अगर आपके आलू बिल्कुल ठंडे हो जाएं तो इनको आप हाथ से भी मैश कर सकते हैं। और आप चाहें जैसे आपने सुबह सब्जी बनानी हो रात को इनको बॉईल करके रख लीजिए, आपकी जो सब्जी है और जल्दी बन के तैयार हो जाएगी। तो इसके बाद आपने इन आलूओं को ना यहाँ पे मसाले में ऐड कर देना है और मसालों के साथ आपने आलूओं की ना यहाँ पे भुनाई करनी है। आलूओं को भून के आप ये सब्जी बनाते हैं ना अच्छा टेस्ट निकल के आता है। अगर आप डायरेक्ट इसमें पानी डाल देंगे उतना अच्छा टेस्ट नहीं आता है सब्जी में और सब्जी में उतना अच्छा कलर भी नहीं आता है। तो ये देखिए एक से डेढ़ मिनट तक मैंने आलूओं की भुनाई कर ली है और अच्छी तरह से आलूओं के ऊपर जो मसाला है वो यहाँ पे कोट भी हो चुका है। अब इसके बाद आपने सब्जी में ना पानी ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं ठंडे पानी का यूज़ कर रहा हूँ, आप चाहें इसमें गर्म पानी का यूज़ भी कर सकते हैं। तो लगभग तीन से चार कप आप इसमें पानी ऐड कर दीजिए और अच्छी तरह से पानी के साथ सब्जी को मिक्स कर लीजिए। अब इसके बाद गैस की फ्लेम आपने ना हाई कर देनी है ताकि जल्दी से बॉयल आ जाए और दो से तीन मिनट तक हाई फ्लेम में आप सब्जी को यहाँ पे पकने दीजिए ताकि आलू जो है मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और सब्जी में एक अच्छी थिकनेस भी आ जाए। तो के देखिए अब देख सकते हैं सब्जी में अच्छी खासी यहाँ पे थिकनेस आ चुकी है और हमारी जो सब्जी अच्छी तरह से पक भी चुकी है। अब इसके बाद आपने ना सब्जी में लास्ट में थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देना है। और सब्जी में मैंने नमक टेस्ट किया था, मुझे थोड़ा सा नमक कम लग रहा था, थोड़ा सा मैंने इसमें नमक भी ऐड कर दिया है। धनिया और नमक को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब हमने इस सब्जी में एक छोंक लगाना है। इस छोंक से सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। आप एक पैन लीजिए, उसमें थोड़ा सा desi ghee ऐड कीजिए और घी को आपने अच्छी तरह से मेल्ट कर लेना है। जैसे घी मेल्ट हो जाएगा इसके बाद आपने इसमें थोड़ा सा ना हींग ऐड करना है। हींग से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है सब्जी में। तो ये देखिए थोड़ा सा हींग ऐड किया है। इसका घी को अच्छे से गर्म करके रखिए और थोड़ा सा आपने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करना है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को घी के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और सब्जी के ऊपर इसका छोंक लगा दीजिए। इसके बाद आप सब्जी का टेस्ट देखेंगे ना, एकदम ज़बरदस्त टेस्ट आएगा। तो ये हमारी भंडारे वाली आलू की जो सब्जी है वो तैयार हो चुकी है। इसको आप पूरियों के साथ सर्व कर सकते हैं। अब इसके बाद पूरियाँ बना लेते हैं। बीस मिनट हो चुके हैं डो लगाए हुए और ये देखिए हमारा जो डो है अच्छी तरह से सेट हो चुका है। फिर इसको एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं ताकि इसमें थोड़े बहुत लम्स हो वो भी खत्म हो जाए। इसके बाद आपने इसके पेड़े बनाने हैं। तो आधा डो लिया देखिए मैंने पेड़े बनाने के लिए और टेबल के ऊपर हल्का सा ऑयल लगा लेते हैं। इसके बाद आपने ना इस डो का एक बड़ा सा रोल बना लेना है। ये देखिए इस तरह से सूखा आटा का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। सूखे आटे का यूज़ करेंगे आपका जो ऑयल है वो ख़राब हो जाता है। तो आप पहले ऑयल लगा के इस तरह से रोल बनाइए। छोटे छोटे इसके पेड़े बनाने हैं। पेड़े को अच्छी तरह से आप यहाँ पे रोल कर लीजिए। ये देखिए इस तरह से रोल कर लीजिए। अगर आपने सुबह जैसे पूरियाँ बनानी हो रात को भी इसका डो लगा के आप रख सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए पेड़ों को हल्का सा ऑयल लगा देते हैं ताकि पेड़े आपस में चिपके ना। और ऑयल लगाने से एक और फ़ायदा होता है, पेड़े जो हैं सूखते नहीं हैं। तो ओके देखिए पेड़ों को एक साइड कर देते हैं। अब दो मिनट हो चुके हैं। इसके बाद आपने इसकी पूरी बनानी है। तो इस तरह से पेड़े को प्रेस कीजिए और बेलन की सहायता से आप इसको ना बेल लीजिए। ये देखिए इस तरह से बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से बेलना है क्योंकि हमारा जो डो है अच्छा सॉफ्ट हो चुका है यहाँ पे। तो इस तरह से राउंड पूरी आपने बेल लेनी है। अब इसके बाद आप पूरी को इस तरह से उठाइए और उठाने के बाद आप इसको गर्मा गर्म तेल में फ्राई कर लीजिए। पूरी जब भी फ्राई करते हैं ऑयल अच्छा गर्म होना चाहिए, ठंडे तेल में पूरी फ्राई नहीं करनी है, नहीं तो आपकी जो पूरी है पापड़ की तरह क्रिस्पी हो जाती है। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी पूरी बन चुकी है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। Okay friends, thank you.